हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप? Welcome to Shiksha Dham, मैं Anuj Kumar Singh. आज पहले की तरह एक बहुत सिंपल तरीके से और आसान चैप्टर स्टार्ट करेंगे। चैप्टर का नाम है dissolution of partnership firm. ये आपके एग्जाम में सिक्स मार्क्स का आएगा, तो अच्छे से स्टार्ट करते हैं, ध्यान से पढ़ेंगे और बहुत ही सिंपल तरीके से हर बार की तरह। तो स्टार्ट करते हैं, चलिए dissolution of partnership firm. तो चैप्टर का नाम है हमारा dissolution of partnership firm. पहले चैप्टर का मतलब समझ लेते हैं, फिर इसके अंदर क्या-क्या काम होना है, किस तरीके से एंट्री है, जनरल एंट्री है या क्या सीखेंगे, कितने नंबर का आएगा। हमारे एग्जाम में ये छह नंबर का आएगा और छह नंबर इतना आसान है, अगर आप शुरू से लेके एंड तक ठीक से ये चैप्टर देख लेते हो तो मान के चलो जो लास्ट सबसे आसान चैप्टर है वो यही है। इसके बाद थोड़े से हैवी चैप्टर आ जाएंगे। तो आप अगर शुरू से लेके लास्ट तक पूरा चैप्टर देखते हो तो आपके सिक्स मार्क्स तो पक्के हो जाएंगे। मैं भी जब ट्वेल्थ में था अपने टाइम पे तो मुझे सबसे जो बेस्ट चैप्टर लगता था ना वो यही चैप्टर लगता था, डिसोल्यूशन। एडमिशन में तो बड़े कॉन्सेप्ट है, रेशो भाई दस तरीके के, गुडविल दस तरीके के निकालो, कभी हिडन गुडविल आ रहा है तो कभी विड्रॉन कर रहा है तो कभी क्या कर रहा है, उससे निपट जाए तो फिर एडजस्टमेंट इतने सारे हैं, बैलेंस शीट, पार्टनर्स कैपिटल बड़े सारे थे उसके अंदर। रिटायरमेंट में भी वही गेनिंग रेशो, सेक्रीफाइसिंग रेशो, परेशान हो जाते हैं उसमें। यहां डिसोल्यूशन है, रेशो निकलेगा ही नहीं, बिजनेस ही बंद कर रहे हैं, तो सबसे आसान काम होता है दुकान बंद करना, ठीक है ना। तो हम क्या कर रहे हैं यहां पे, डिसोल्यूशन का मतलब है बिजनेस को बंद करना। खोलने में बड़ी मुश्किल होती है लेकिन बंद करने में थोड़ा आसान मान सकते हैं। शटर गिराया, बंद हो गया नॉर्मल लाइफ में। अब यहां पे ये नहीं है ताला लगाने का मतलब अगले दिन खोलोगे आप, यहां शटर खुला है, चोरी नहीं हो सकता आपके दुकान में क्योंकि कोई सामान नहीं है, सब बेच दिया आपने, ठीक है ना। तो ऐसा होना चाहिए बिजनेस बंद के आपको कोई फर्क ही ना पड़े, बिजनेस पूरा बंद हो गया। अब बिजनेस जब बंद होता है ना तो बिजनेस बंद होने के कई सारे रीजंस है। क्यों बंद कर रहे हैं भाई? दो पार्टनर, एक पार्टनर मर गया तो अकेला पार्टनरशिप फर्म हो नहीं सकता, बिजनेस बंद हो जाएगा। दो पार्टनर है, दोनों पागल हो गए, कोई भी रीजन हो सकता है, तीन साल से लॉकडाउन चल रहा है, पागल ही होगा लॉस कर करके, बिजनेस को बंद करो। दोनों पार्टनर है, उम्र हो गई, अब नहीं करेंगे काम, बिजनेस को क्या करो, बंद करो। दो पार्टनर है, दोनों इलीगल काम कर रहे हैं, जैसे कि अभी कौन सा था, जैन करके था वो, आ, कोई जैन था ना यूपी में इतर कारोबारी, जहाँ से 200 करोड़ रुपए कैश मिले थे, हाँ पीयूष जैन, ठीक है ना। <laughs> तो इसके अंदर उसने कुछ इलीगल एक्टिविटी किया तो बिजनेस बंद करो। तो बिजनेस बंद करने के बहुत सारे रीजन होते हैं, लेकिन सबसे टॉप पे होता है लगातार लॉसेस जब होता रहता है ना तो बंद हो जाता है। एग्रीमेंट के थ्रू भी हो सकता है, कोर्ट भी आदेश दे सकता है बंद करिए। तो एक क्वेश्चन आपका इसमें से पूछा जाएगा कि भाई तुम डिसोल्यूशन चैप्टर कर रहे हो लेकिन डिसोल्यूशन होता क्यों है ये तो बताइए। तो आंसर होना चाहिए डिसोल्यूशन के मैं कुछ बता रहा हूं पॉइंट, आपके बुक में भी मेंशन है वही, बाय एग्रीमेंट, इसलिए डिसोल्यूशन। सभी पार्टनर थक गए, अब बिजनेस व्यापार बंद कर देना चाहिए, सभी ने लिख के दे दिया बिजनेस बंद करो, पहला कारण। दूसरा बाय हैपनिंग, कोई मर जाए, डेथ हो जाए, तब भी डिसोल्यूशन बंद होगा। अब कोई अगर तीन पार्टनर में से एक पार्टनर गया तो चलता रहेगा, लेकिन दो पार्टनर है और एक पार्टनर चला गया तो नहीं चलेगा, फिर तो पार्टनरशिप फर्म नहीं रहेगा, तो बंद करना पड़ेगा।
नहीं चलेगा।
और क्या हो सकता है? और हो सकता है बाय कोर्ट। कोर्ट में कैसे हो सकता है? कोर्ट ने आपने कोई अनलॉफुल एक्टिविटी किया, ऐसा काम किया जो कि लीगली नहीं है, आपने जूस बेचने का लाइसेंस लिया, आप वाइन बेच रहे हो वहां पे बैठ के, तो नहीं चलेगा ना ये काम। तो ऐसे सिचुएशन में आपको क्या करना पड़ेगा? अनलॉफुल हो गया, बंद। आपने हिंदुस्तान और चाइना, इंडिया और चाइना से बिजनेस करने का आपने पार्टनरशिप कर रखा है, इंडियन गवर्नमेंट ने बैन कर दिया चाइना को, लो नहीं करना है आप आपको, तो वो हैपनिंग के केस में आ जाएगा। तो कुछ रीजंस है जो आपके बुक में क्लियरली मेंशन है। अब बात करते हैं सर डिसोल्यूशन में क्या होगा मेनली। अब बताओ डिसोल्यूशन में सबसे पहले डिसोल्यूशन का मतलब क्या है? बिजनेस को बंद करना। अब आप एक बात, छोटी सी बात याद रखना, जब पार्टनरशिप फर्म को बंद किया जाता है तो वर्ड लगाते हैं डिसोल्यूशन, और कंपनी को बंद किया जाता है तो वर्ड लगाया जाता है लिक्विडेशन। तो कई बार एग्जामिनर चालाकी कर सकता है कि लिक्विडेशन हो रहा है आपका पार्टनरशिप फर्म, तो उसे करिए। तो हम डिसोल्यूशन बोल ले या लिक्विडेशन बोल ले, मतलब क्या है? बिजनेस को बंद करना। बंद कैसे करना है बिजनेस को? तो बंद जब बिजनेस को करेंगे ना तो दुकानदार जो होता है वो मालिक होता है, और बिजनेस जब स्टार्ट करते हैं ना तो बिजनेस के बड़े सारे लेन देन होते हैं। बैंक से कर्जा ले रखा है, उधार माल मार्केट से खरीद रखा है बड़े सारे लोगों से, वर्कर से चार पांच महीने से काम कराए जा रहे हैं, सैलरी दे नहीं रहे, जैसे डॉक्टर वगैरह को दिल्ली में सैलरी नहीं मिल रहा। तो बहुत सारे लोगों के पैसे देने, सरकार के टैक्सी से देने। अब ऐसा थोड़ी है दिख रहा है यार बैंक को इतना पैसा देना है, वर्कर को इतनी सैलरी देनी है और इसको भी इतने पैसे देने, इससे अच्छा बंद करते हैं, बंद करो और चले जाओ। ऐसा नहीं होगा, इन सभी के पैसे देने पड़ेंगे। और मालिक को बोला जाए कि भाई जिस जिसके पैसे हैं उसको दे दो, तो बोलेगा सबसे पहले मेरा बाकी है, मैं, मैं अपना ले लेता हूं, फिर बाकी किसी को दे दूंगा मैं। तो सबसे पहले वो किसका देखेगा? अपना देख लेगा। तो बोला गया कि भाई डिसोल्यूशन तो होगा, लेकिन आप नहीं करोगे डिसोल्यूशन, मालिक ऑनर जितने भी है वो डिसोल्यूशन नहीं कर सकता है, इसके लिए स्पेशल एडवोकेट चाहिए।
या फिर कोई चार्टेड अकाउंटेंट चाहिए जिसको इसका एक्सपीरियंस हो डिसोल्यूशन कैसे किया जाए। तो फर्म को डिसोल्यूशन करने के लिए हमें कुछ नॉलेजेबल पर्सन चाहिए, या तो हमें चाहिए एडवोकेट या चाहिए कोई चार्टेड अकाउंटेंट या कंपनी सेक्रेटरी बोल लो, ये चाहिए हमें जो हमारे फर्म को डिसॉल्व करे और इसका कंपनी से कोई लेना देना नहीं होना चाहिए। तो ये पता है कैसे डिसॉल्व करेंगे? एसेट्स कंपनी के सारे निकालेंगे, पहले नोटिस करेंगे, लिस्ट बनाएंगे एक पर्चे पे, भाई कितने एसेट्स है, सारे एसेट्स लिख लेंगे। अब उस एसेट्स को नीलाम करेंगे, नीलाम का मतलब ऑक्शन करेंगे, बेच देंगे उसको। अब जैसे भी बिड लगाए या कोई ले जाए उस तरीके से बेच दिया। अब एसेट्स हमने एक करोड़ रुपए का बेचा है, या मान लेते हैं कि एक लाख रुपए का एसेट्स बेचा है। अब लाइबिलिटी को इकट्ठा करेंगे एक लिस्ट पे, भाई लाइबिलिटी कितने, सत्तर हजार है, तो सत्तर हजार रुपए हमने लाइबिलिटी का है। अब तीस हजार अब भी बच रहे हैं, पार्टनर को दे देंगे, लो भाई तुम्हारे हिस्से में तीस बचे अब। तो यानी सबसे पहले क्या करेंगे, ये दोनों पर्सन जो आएंगे ये सारे एसेट्स को बेचेंगे, और एसेट्स कहां पे होगा आपका, बैलेंस शीट के एसेट्स में, और सारी लाइबिलिटी को पेमेंट कर देंगे, और जो पैसा बचेगा किसके हाथ में चला जाएगा, मालिक के हाथ में। तो इस तरीके से डिसोल्यूशन होगा। डिसोल्यूशन यानी बिजनेस को बंद करने का मतलब ऐसा बिल्कुल भी नहीं है सिर्फ ताला लगा दिया आपने, बिजनेस को बंद करने के लिए लीगल तरीके से बंद करना पड़ेगा, है ना। अब ये डिसोल्यूशन करेंगे तो इसमें कौन कौन से अकाउंट से पाला पड़ेगा, आपको इसलिए सिखाया जा सकता है, आप बिजनेस बंद करोगे कल ना कल किसी का जाके, चालू तो कर नहीं रहे, कल आज नहीं तो कल आप किसी न किसी का बिजनेस जब बंद करोगे तो ये चैप्टर काम आएगा आपके, ठीक है, चाहे अपना ही करना पड़ जाए। तो ऐसे सिचुएशन में एक हम बनाएंगे रियलाइजेशन, एक बनाएंगे रियलाइजेशन अकाउंट। सर रियलाइजेशन क्या है और रियलाइजेशन अकाउंट क्या है, इसको समझ लेते हैं। रियलाइजेशन अकाउंट वो अकाउंट है जहां पे एसेट्स को बेचा जाएगा और लाइबिलिटी को पेमेंट किया जाएगा। रियलाइजेशन का मतलब होता है बेचने वाला अकाउंट। तो यहां पे हम क्या करेंगे, इस अकाउंट में एसेट्स को सोल्ड कर देंगे, और दूसरा एक्टिविटी होने वाला है यहां पे हम लाइबिलिटी को पे करेंगे, पेड, इसको बेचा नहीं जाएगा लाइबिलिटी को, लाइबिलिटी को क्या करेंगे हम, पेड कर देंगे। दूसरा अकाउंट बनेगा हमारा यहां पे पार्टनर्स कैपिटल। पार्टनर्स कैपिटल वही रहेगा जो कि हम स्टार्टिंग से सीखते आए, लेकिन अब पार्टनर्स कैपिटल में बैलेंस बीडी और सीडी नहीं आएगा। सीडी जब आता है, बीडी तो रहेगा, सीडी नहीं आएगा। सीडी का मतलब होता है कैरी डाउन, कैरी डाउन का मतलब बिजनेस को आगे ले जाओ, लेकिन चैप्टर है डिसोल्यूशन तो आगे तो लेके नहीं जाएंगे। तो अब जो पार्टनर्स कैपिटल में है वो दो बातें हो सकती है, या तो पार्टनर्स को पैसे दे देंगे, भाई तुम्हारे बच रहे हैं ले जाओ, या कम पड़ रहे होंगे तो बोलेंगे पार्टनर अपने घर का सामान बेचो और पैसे लेके आओ। तो अगर बैलेंस इसका डेबिट में निकलेगा या फिर निकलेगा कहां, क्रेडिट में। अगर डेबिट में निकलता है बैलेंस तो हम इसको पेड कर देंगे, बोलेंगे पार्टनर आप ले लो पैसे, आपके कुछ बच गए हैं। अगर क्रेडिट में निकलता है बैलेंस यानी बाय साइड में, तो हम इससे रिसीव कर लेंगे। हम इससे क्या करेंगे, अभी अकाउंट भी बनाएंगे, सारी चीजें समझेंगे, पहले बेसिक बेसिक थीम समझ लें हम, चैप्टर बड़ा आसान है। इसके बाद अल्टीमेटली एक बनाना पड़ेगा हमें बैंक अकाउंट या फिर बोल लो कैश अकाउंट। और बैंक अकाउंट और कैश अकाउंट में क्या होगा, सारे एसेट्स बेचोगे, बेच के पैसा कहां रखोगे, जेब में नहीं रखना, कैश या बैंक में ले जाओ। लाइबिलिटी को पेड करोगे तो कहां से पेड करोगे, कैश या बैंक, जहां पैसा इकट्ठा हो रहा है। पार्टनर्स को पैसे दोगे तो पार्टनर्स को भी कहां से दोगे, बैंक से, या पार्टनर घर से लेके आएगा तो कहां रखोगे आप, बैंक में। अल्टीमेटली ये सारा काम जब करेंगे तो हमारा डेबिट इज इक्वल टू क्या आ जाएगा, क्रेडिट। यहां कोई बैलेंस नहीं निकलेगा। जब हमारा debit is equal to credit आ जाएगा तो समझेंगे हमारा अकाउंट क्या हो गया, पूरा हो गया। समझ में आई बात आपको? तो इसके अंदर कई बार एग्जामिनर में बोला गया सिर्फ रियलाइजेशन बनाओ छह नंबर में, ज्यादा आप मेहनत मत करो, मैक्सिमम टाइम तक पूछा गया। लेकिन हम तीनों पार्ट को लेके चलेंगे। इसमें हम चांस तो ले नहीं सकते कि अगर पिछले साल सिर्फ रियलाइजेशन आए तो इससे पिछले साल पेपर नहीं हुआ था, उससे पिछले साल तो सिर्फ यही बनाएंगे, तो ऐसा तो होगा नहीं। तो हम तीनों पार्ट लेके चलेंगे। अब एसेट्स बेचने की बात है तो अब एसेट्स में आप दिमाग लगाओ क्या क्या एसेट्स हो सकता है। एसेट्स बेचने की बात कर रहा हूं तो एसेट्स को मैं दो कैटेगरी में बेचूंगा। अब एसेट्स के अंदर मैंने कहा बैलेंस शीट के अंदर जो एसेट साइड में जितने आइटम है एसेट्स बेचो। तो एक बच्चे ने कहा सर कैश कैसे बिकेगा? सही बात है भाई, कैश तो बिक नहीं सकता। सर बैंक का बैलेंस कैसे बेचेंगे? सही बात है, वो भी नहीं बिक सकता। सर प्रॉफिट एंड लॉस का लॉस कैसे बेचा जाएगा? ये भी नहीं बिकेगा। तो कुछ एसेट्स ऐसे हैं जो नहीं बिकेंगे, वो पता होना चाहिए हमें कौन कौन से एसेट्स नहीं बिकेंगे जो कि नॉट सोल्ड होगा। सर नॉट सोल्ड कौन कौन से एसेट्स हैं? जी वो एसेट्स होगा हमारा कैश का बैलेंस नहीं बिक सकता, बैंक का बैलेंस नहीं बिक सकता। नंबर दो आपका प्रॉफिट एंड लॉस का डेबिट बैलेंस आपने देखा है एसेट साइड में। नंबर तीन एडवर्टीजमेंट सस्पेंस अकाउंट के नाम से आ जाए तो इसे नहीं बेचा जाएगा क्योंकि ये बिक ही नहीं सकता। ये दोनों जो है ना हमारे, ये वो एसेट्स हैं जो कि नाम मात्र के हैं, फिक्टिशियस एसेट्स बोलते हैं। और कैश और बैंक तो बेच के फायदा ही नहीं है, जितना क्या था वही मिलेगा वापस। बाकी अदर जितने भी बच गए बैलेंस सारे बिकेंगे। सर बैलेंस में क्या क्या बच जाएगा जो बिक सकता है? बहुत सारे हैं, स्टॉक है, और क्या क्या हो सकता है, डेटर, और क्या हो सकता है, मैं सिंपल बोल दूं फिक्स एसेट्स, गुडविल, ये सारा एसेट्स बिक जाएगा हमारा, ठीक है ना। तो यानी एसेट्स को बेचते टाइम पे भी सावधानी रखनी है कि सारे एसेट्स को नहीं बेचना, कुछ एक एसेट्स को बेचना है और कुछ एसेट्स को छोड़ देना है, तो इन एसेट्स को नहीं बेचा जाएगा। सेम ऐसे सारी लाइबिलिटी को पेमेंट तो करेंगे, लेकिन पेमेंट में भी सबसे लास्ट में किसको दिया जाएगा, मालिक को। तो जो मालिक को दिया जाएगा ना उसको हम रियलाइजेशन में नहीं लिखेंगे। तो जो अगर मैं लाइबिलिटी की मैं बात करूं तो लाइबिलिटी के अंदर दो तरीके का लाइबिलिटी आ जाता है हमारा। एक आ जाता है ऑनर ऑनर फंड। अब ऑनर फंड बोलूं ना तो आपको याद होगा शेयर होल्डर फंड। अगर कंपनी के केस में बात करूँ शेयर होल्डर फंड तो वो सारा आ जाएगा ऑनर फंड में। दूसरा आ जाएगा अदर, दूसरा क्या आ जाएगा हमारा? अदर। ऑनर फंड में क्या आएगा? कैपिटल और reserve and surplus. Sir reserve and surplus की हम बात करें क्या आ सकता है? जनरल रिजर्व आ सकता है आपका, वर्कमैन कंपनसेशन रिजर्व आ सकता है, और भी कुछ एक पॉइंट है जो कि आ जाएगा। अदर में क्या आ सकता है सर? क्रेडिटर आ सकता है, बिल्स पेबल आ सकता है, है ना, बैंक लोन आ सकता है। तो इन सभी को क्या करना है? पेमेंट करना है। यानी एसेट्स को बेचते टाइम पे भी ध्यान रखना है किस एसेट्स को बेचना है और किस एसेट्स को। ये अकाउंट कौन सा है जिसमें बेचा जाएगा? तो मान लो कैश को तो हम बेच नहीं सकते, तो क्या इस अकाउंट में दिखाएँगे हम? नहीं दिखाएँगे। क्या इसको इस अकाउंट में दिखाएँगे? नहीं दिखाएँगे। इसको इस अकाउंट में दिखाएँगे? नहीं दिखाया जाएगा। तो सर ये वाला जो है ये कहां जाएगा? ये जाएगा आपका बैंक अकाउंट में। नहीं लिया अभी मैंने। तो ये वाला जो जाएगा हमारा कैश, ये कहां जाएगा? बैंक अकाउंट यानी कैश अकाउंट में। सर ये प्रॉफिट एंड लॉस का बैलेंस कहां जाएगा? पार्टनर्स कैपिटल में डेबिट हो जाता है, जैसे कि पहले करते आए थे। अभी मैं फॉर्मेट भी बनाऊँगा, अभी तो मैं बेसिक बेसिक आपको बस याद दिला रहा हूं। पार्टनर्स कैपिटल में ऐसा कुछ मुझे बताने वाला नहीं है। और बैंक अकाउंट आपको पता है कि टू साइड से बढ़ता है और बाई साइड से घटता है, क्योंकि ये क्या है हमारे लिए एसेट्स है। तो एक बार फटाफट ये नोट करो, फिर हम इसका फॉर्मेट बनाएँगे कि क्वेश्चन करेंगे तो कैसे कैसे करना होगा। क्वेश्चन कितने नंबर का? छह नंबर का आएगा, या तो जर्नल एंट्री आएगा आपका या लेजर के पॉइंट में आएगा, दो ही चीज आ सकते हैं। ठीक है, नोट करिए फटाफट।